आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर प्रदेश में सभी राजनीतिक दल तैयारियों में जुटे हैं। प्रदेश में भाजपा के द्वारा कांग्रेस की सरकार को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए परिवर्तन यात्रा निकाली जा रही है। ये परिवर्तन यात्रा फरसगांव में पहुँची, जहाँ आम सभा के माध्यम से कांग्रेस की सरकार पर कांग्रेस पर हमला बोलते हुए बीजेपी ने निशाना साधा। वहीं दूसरी ओर विधानसभा अध्यक्ष संतराम के समक्ष आज ही 800 से अधिक लोगों ने कांग्रेस का दामन थाम लिया, जिसमें बीजेपी के कार्यकर्ता भी शामिल हैं। सभी लोगों ने विधायक संतराम नेताम के निवास पहुंचकर कांग्रेस की सदस्यता ली। विधायक संतराम नेताम ने सभी नवप्रवेशी कांग्रेसियों को गमछा पहनाकर उनका स्वागत किया। सभी लोगों ने कांग्रेस पार्टी को बूथ स्तर पर मजबूत बनाने का संकल्प लिया। वहीं संतराम नेताम ने भाजपा के परिवर्तन यात्रा पर कहा कि इस यात्रा से कांग्रेस को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। भाजपा को परिवर्तन यात्रा का नाम बदलकर क्षमा यात्रा रख देना चाहिए।
स्वयं से आकर उन्होंने यहाँ पर हमारे कांग्रेस पार्टी के सदस्यता लिए हैं। निश्चित तौर पे आ, इस बात की मुझे खुशी है कि भारतीय जनता पार्टी के आ, जो साथी आज हमारे यहाँ ज्वाइन किए हैं उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी में हम लोग लगातार काम किए पर उसमें हमको सम्मान नहीं मिला। आज कांग्रेस में प्रथम दिन ही आप लोगों ने हम लोगों को गला लगाया है। 2013 में हमारे किसानों को उन्होंने कहा था कि इक्कीस सौ रुपये धान का कीमत देंगे, तीन सौ रुपये हम बोनस देंगे, पर उन्होंने दिया नहीं। केंद्र सरकार में बैठे मोदी जी ने कहा था कि पंद्रह लाख हम एक एक के खाता में डालेंगे, वो मिला नहीं।